अभी पोलराइजेशन की आपने बात की तो मेरा सवाल यही है कि जिस तरह से बटेंगे तो कटेंगे ऐसे नारे लग रहे हैं और अजित पवार ने उसको विरोध किया है, वो अभी बीजेपी के साथ है। एक विचारसरणी है जिसको अजित पवार अभी भी फॉलो कर रहे हैं, जो परिवार है उसमें दरार पड़ेगी और अजीत दादा जो है वो अपना अलग घर बसाएंगे।
नहीं, किसने तो नहीं सोचा नहीं था, क्योंकि कैसा है, ये बहुत दुख वाली बात है, क्योंकि अजित पवार और पवार साहब कब कब अलग नहीं होंगे, ये एक ही रहेंगे, सबको ऐसा लग रहा था।
अभी आपने कहा कि लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में क्या फ़र्क है। देश का प्रधानमंत्री महाराष्ट्र में आकर शरद पवार के ऊपर एक भी शब्द ना बोले, तो ये बहुत बड़ा फ़र्क है लोकसभा चुनाव में और विधानसभा में।
महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं और सत्ता का केंद्र हमेशा वेस्टर्न महाराष्ट्र में रहा है, जो है बारामती। बारामती यानी शरद पवार, सुप्रिया सुले, अजीत पवार, ये तीन नाम हमेशा चर्चा में रहते हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों में इस फैमिली में दरार पड़ी। अजीत पवार जो है वो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी छोड़कर वो बीजेपी के साथ गए, पूरा पार्टी के साथ साथ वो अपना सिंबल लेकर चले गए। पार्टी का जो घड़ी वाला जो पारंपरिक यानी ट्रेडिशनल सिंबल जो था वो अजीत पवार के पास चला गया। अभी बारामती की लड़ाई जो है वो इतनी इंटरेस्टिंग हो गई है। मेरे साथ बात करने के लिए बारामती में जो जर्नलिस्ट है वो राजनीति की समझ रखते हैं, कास्ट इक्वेशन क्या है बारामती में, ये सभी मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे। यहाँ के जर्नलिस्ट है लोकल, वो हमें बताएंगे कि बारामती में क्या हो रहा है। नमस्कार सर, आपका स्वागत है The Wire में। क्या कहेंगे, कितना डिफ़िकल्ट हो गया है बारामती का चुनाव? एज ए जर्नलिस्ट आप 20-25 साल से बारामती देख रहे हो।
क्या है कि लोकसभा चुनाव से पहले किसी को आदत नहीं थी कि पवार फैमिली जो है इसमें दरार पड़ेगी या पवार फैमिली का जो ये विभक्त होना है वो किसी को मान्य नहीं था, मंजूर नहीं था। तो जो जो देख रहे थे वो पूरी फैमिली की तरफ देख रहे थे। पूरा बारामती जो है वो पूरी तरह से एक सेकुलरिज्म का बहुत बड़ी एक प्रयोगशाला भी बोल सकते हैं आप, या एक ऐसा चुनाव संघ है कि जहाँ पे सेकुलरिज्म बहुत अच्छा है और वो पुरोगामी विचार सरणी जिसको कहते हैं महाराष्ट्र में, तो फुले शाहू आम्बेडकर की, तो ये बारामती में ज़्यादा है। तो ये बहुत पोलराइज हुआ है लोकसभा चुनाव के बाद। क्या लोकसभा चुनाव से पहले ही हुआ था, जो ये पार्टी फ्लिट हो गई ना, तो उसके बाद बारामती में बहुत पोलराइजेशन हुआ। दो गुट सीधे सीधे पवार साहब का और अजित पवार जी का, तो दोनों के गुट अलग हो गए और उन उनकी उनके जो कार्यकर्ता है वो भी अलग हो गए। जो कार्यकर्ता एक होकर बीजेपी और शिवसेना का आ, पहली बार
विरोध विरोध करते थे। अभी पोलराइजेशन की आपने बात की तो मेरा सवाल यही है कि जिस तरह से बटेंगे तो कटेंगे ऐसे नारे लग रहे हैं और अजित पवार ने उसको विरोध किया है, वो अभी बीजेपी के साथ है। एक विचार सरणी है जिसको अजित पवार अभी भी फॉलो कर रहे हैं,
नहीं सर, आपने आपने देखा है सिर्फ अजित पवार जी ने विरोध नहीं किया। पहली बात देखिए, योगी आदित्यनाथ ने महाराष्ट्र में आकर ये जो बात कही, बटेंगे तो कटेंगे, तो उसका विरोध उनकी ही पार्टी की पंकजा मुंडे ने किया है। तो हाँ, अजित पवार जी का तो होना संभव ही है क्योंकि वो अलग विचार सरणी के हैं। जो आगे बीजेपी के साथ गए भी हो तो उनको हर बार अपना वोटर अपने पास रखने के लिए ये सब करना भी पड़ता है और वो बात भी करते हैं। लेकिन पंकजा मुंडे ने भी कहा है कि ये महाराष्ट्र में नहीं चलेगा। तो जो अभी अपने बटेंगे और कटेंगे कटेंगे की बात की, तो ये महाराष्ट्र में सीधा नहीं चलेगा क्योंकि इसी के ऊपर भी ये इलेक्शन इलेक्शन का जो माहौल है वो घूम सकता है।
एक नैरेटिव बदल सकता है, ऐसे बात कर रहे थे। सर, आप क्या कहेंगे कि जिस तरह से बारामती का जो पूरा एक सत्ता का केंद्र रहा है और अभी पूरे महाराष्ट्र का जो सबकी निगाह है जो है वो बारामती के ऊपर रही है। पिछले लोकसभा चुनाव में यहाँ से सुप्रिया ताई जो है वो चुनकर आई थी, क्या अभी वैसा माहौल है या नैरेटिव वैसा ही है या लड़ाई फिफ्टी फिफ्टी है?
नैरेटिव तो बदल गया है अभी, क्योंकि लोकसभा का नैरेटिव अलग था और ये विधानसभा का अलग है। ये जो चुनाव है, ये चुनाव एक्चुअली देखें तो अजित पवार जो है वो विकास के इस पर बोल रहे हैं और जो पवार साहब की तरफ से वो शाश्वत विकास बोल रहे हैं। तो ये लड़ाई अभी चाचा भतीजे की जो लड़ाई है ये इंटरेस्टिंग होने वाली है और दो दो तीन दिन में। हाँ, लेकिन अभी जो चालू है कि जो आप जो बोल रहे हैं वो नैरेटिव नहीं है अभी विधानसभा में। हाँ, लोकसभा का नहीं रहेगा यहाँ पे।
लेकिन जिस तरह से शरद पवार ने एक इतने साल तक, मेरा जितना एज है उससे भी डबल उनका अनुभव है, तो पवार साहब के मन में जो होता है वो कभी किसी को पता नहीं चलता, ऐसे बोलते हैं। एज अ जर्नलिस्ट, एक पत्रकार होने के नाते आपने जितना भी बारामती का पॉलिटिक्स कवर किया है, आपको कभी लगा था कि इस जो परिवार है उसमें दरार पड़ेगी और अजीत दादा जो है वो अपना अलग घर बसाएंगे?
नहीं, किसने तो नहीं सोचा नहीं था, क्योंकि कैसा है ये बहुत दुख वाली बात है क्योंकि अजित पवार और पवार साहब कब कब अलग नहीं होंगे, ये एक ही रहेंगे, सबको ऐसा लग रहा था। लेकिन इस बार क्या होगा अभी सबको पता है कि कुछ जो ऊपर से कुछ का हो गया और हो गया वो। लेकिन कैसा है, अजित पवार और शरद पवार लोगों की यही मंशा है कि ये बाबा आगे जाके दोनों एक हो जाए।
अजित पवार और शरद पवार की जब एक होने की बात होती है तो सर आप मुझे बताइए कि कितने चांसेस है कि अजित पवार ये इलेक्शन होने के बाद फिर से राष्ट्रवादी में जा सकते हैं क्या? बारामती की जनता क्या कहती है और आपने जितना पॉलिटिक्स कवर किया है बारामती का, उससे क्या लगता है आपको कि अजित पवार वापस जाएंगे?
पहले ये बात बताना, मैं बता सकता हूँ कि बारामती कर जो है, इधर बारामती की जनता को है, वो एनसीपी में कभी विभाजन, बारामती की जनता में, जनता को कभी भी सपने में भी नहीं नहीं लगा कि पवार फैमिली में इतना डिवाइडेशन होगा, इतना इतना पॉलिटिकल डिवाइडेशन होगा और राजकीय जंग दोनों काका भतीजे के बीच लड़ेंगे, ऐसा सपने में भी नहीं किसी ने सोचा नहीं था। लोकसभा इलेक्शन से पहले जो एनसीपी में जो पोलराइजेशन हुआ वो बारामती को, बारामती की जनता को कभी भी मान्य नहीं था, अभी भी मान्य नहीं। लेकिन क्या हुआ कि दोनों गुट में इतना संघर्ष बढ़ गया है कि अभी जो लोकसभा इलेक्शन में ननंद और ननंद और भाई भावजोई में जो लड़ाई हुई, उसमें क्या किया बारा बारामती की जनता ने शरद पवार का सम्मान रखने के लिए सुप्रिया सुले जी को ज़्यादा वोट दिया। धक्कादायक बात यह है कि बारामती कॉन्स्टिट्यूशन जो विधानसभा प्रक्षेत्र है उसमें 48,000 से ज़्यादा सुप्रिया या एमपी सुप्रिया सुले को ज़्यादा वोट मिले, वो अजित दादा के लिए बहुत टेंशन देने वाली बात है। लेकिन इस बार जो है उस टाइम हम लोगों के साथ बातचीत कर रहे थे, घूम रहे थे इधर बारामती लोकसभा के। मैं तो बारामती लोकसभा का जो हर प्रक्षेत्र है, तो विधानसभा क्षेत्र है, उस क्षेत्र में मैं घूमा था, जनता से मैंने बात की थी, वोटर से बात की थी। कुछ लोग बारामती के जो वोटर है विधानसभा क्षेत्र है, वो बोलते थे कि लोकसभा में ताई और विधानसभा में अजित दादा, हमने ये फैसला किया है। लेकिन अभी क्या है कि ये बारामती की जनता ने शरद पवार जी का सम्मान रखा और सुप्रिया सुले को वोट दिया। लेकिन इस टाइम जो है, इस टाइम ये ज, ये जो ये जो जंग है वो काका और भतीजे में, लेकिन अजित दादा के लिए प्लस पॉइंट जो है, उन्होंने जो नौ हज़ार कोटी का आ, काम इधर बारामती डेवलपमेंट जो किया है इधर नौ हज़ार कोटी का, वो डेवलपमेंट उनके लिए प्लस पॉइंट है। लेकिन युगेंद्र अपोजिशन का जो अपोजिशन के जो कैंडिडेट है वो युगेंद्र पवार, उनके पीछे उनके साथ उनके ग्रैंडफादर और एनसीपी के नेता, एनसीपी के लीडर, एनसीपी शरद चंद्र पवार पक्ष के लीडर जो है शरद शरद पवार साहब उनके साथ है, वो उनके लिए बहुत प्लस बात है। लोकसभा इलेक्शन में लोगों ने ये लड़ाई ना कि सुप्रिया सुले वर्सेस सुनेत्रा पवार ऐसा नहीं माना था, शरद पवार वर्सेस अजित पवार माना था। लेकिन इस टाइम जो है, इस टाइम जरा थोड़ा अलग बात है। अजित दादा ने अपनी रणनीति पूर, पूरी बदल दी है। लोकसभा इलेक्शन में जो जो मिस्टेक हुई, जो बीजेपी के बड़े लीडर लीडर आके इधर शरद पवार के अपोजिशन में उन्हें बहुत टीका की।
खुद प्रधानमंत्री ने आकर ऐसा कहा था कि भटकते हुए आत्मा है जो, हाँ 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 हाँ।
हाँ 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 प्रधान हाँ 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 भटकते आत्मा और चंद्रकांत दादा पाटिल जो है बीजेपी के नेता, उन्होंने भी किया है कि शरद पवार का बदला लेने का टाइम आ गया है। तो बारामती का, बारामती में जो उस वक्तव्य का बहुत बड़ा असर पड़ा और उसका फायदा सुप्रिया सुले को हुआ। इस टाइम अजित पवार गुट ने हर नेता, हर एनसीपी के कार्यकर्ताओं को कहा है कि शरद पवार साहब के ऊपर कोई एलिगेशन ना करे। वो खबरदारी खुद अजित पवार से लेके एनसीपी के सभी इधर के नेता ले रहे हैं, उनके लिए प्लस पॉइंट है। और दूसरी बात ये है कि अजित पवार जी ने पूरी जो अपनी रणनीति है वो रणनीति पूरी बदल दी है। इसके लिए वो पूरी छोटी छोटी बातों में जो कॉमन मैन की जो अटैचमेंट है वो कॉमन मैन की अटैचमेंट उन्होंने बढ़ाई।
सर सर आप मुझे एक बात बताइए कि जब भी बारामती का इलेक्शंस होता है पूरे महाराष्ट्र की निगाहें कभी बारामती के ऊपर नहीं रही, क्योंकि जो फैसला है वो पवार फैमिली के पास या राष्ट्रवादी के पास ही आता था। ऐसे एक इक्वेशन सा बन गया था 1999 से, जब से पार्टी फॉर्म हुई तब Baramati is equal to Rashtrawadi Congress. लेकिन माहौल जो है वो इस बार और लोकसभा चुनाव में जो है वो बदला था कि कौन सी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी। क्या आपने देखा है इतने साल आप पॉलिटिक्स कवर कर रहे हो कि महाराष्ट्र जो बारामती की जनता है वो थोड़ा सा कंफ्यूजन है इस विधानसभा चुनाव में और ये जंग कौन जीतेगा?
देखिए सर, एक दो दो बातें मैं इसमें एक बहुत फैक्टर है। अभी आपने कहा कि लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में क्या फ़र्क है। देश का प्रधानमंत्री महाराष्ट्र में आकर शरद पवार के ऊपर एक भी शब्द ना बोले तो ये बहुत बड़ा फ़र्क है लोकसभा चुनाव में और विधानसभा में। लोकसभा चुनाव में शरद पवार के ऊपर जो उन्होंने एलिगेशंस किए, भटकते आत्मा वगैरह, तो उसका जो फटका है, उसका जो आ, उनके ऊपर जो परिणाम हुआ, तो वो जान के अभी उन्होंने सब टाल दिया। एक बात। दूसरी बात है कि बारामती कंफ्यूज में है क्या? बारामती कंफ्यूज कंफ्यूज में थी लोकसभा चुनाव से पहले। लोकसभा चुनाव के बाद भी वो बोल रहे थे कि ये जो लग रहा है वो बीजेपी को, बीजेपी ने जो अजित पवार को ईडी और जो अलग अलग की तपास यंत्रणा है उसकी जो, उसका जो डर दिखाया, उसके उसका परिणाम स्वरूप अजित पवार उनके पास गए हैं, तो ये कभी ना कभी मिल सकते हैं। लेकिन आप देखें तो ये जो विधानसभा चुनाव है वो पूरी ताकत से लड़ रहे सब कुछ। प्रतिभा पवार ऐसे ही जा नहीं रही। प्रतिभा पवार किसके घर में जा रही है, ये बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट।
और उनको कभी एक्टिव पॉलिटिक्स में देखा नहीं था। हाँ,
फोर्टी ईयर में यानी चालीस साल पहले उन्होंने विधानसभा चुनाव में प्रचार किया था शरद पवार का, लेकिन चालीस साल के बाद उन्होंने प्रचार नहीं किया। लेकिन ये इनका पहला प्रचार नहीं है अभी अभी लोकसभा चुनाव में सुप्रिया सुले के लिए उन्होंने प्रचार किया है। अभी वो युगेंद्र पवार के लिए प्रचार कर रहे हैं, लेकिन वो क्यों प्रचार कर रहे हैं? तो शरद पवार विदर्भ और मराठवाड़ा और इधर महाराष्ट्र के बाकी बाकी जो एरिया है वहाँ पे घूम रहे हैं, तो ये कुछ तो राजनीति है। शरद पवार को उन्नीस सौ सड़सठ में 1967 से जो राजनीति चल रही थी, उस वक्त जिन जिन लोगों ने, जिन जिन कार्यकर्ताओं ने साथ दी थी, जो उनके साथ थे, तो वो अभी उनमें से बहुत से लोग नहीं है, तो उनके घर जाकर एक कृतज्ञता व्यक्त करने का एक
प्रयास हो रहा है,
और ये बहुत बड़ी राजनीति है ऐसा मुझे लग रहा है। तो <coughs> सुप्रिया सुले ने एक इंटरव्यू में बताया था कि बारामती सिर्फ शरद पवार को समझती है। अगर ये सब जो चेन है वो जब लिंक कर दे तो, तो इसमें वही बात आती है कि प्रतिभा पवार वहाँ पे क्यों घूम रही है।
सर आप मुझे बताइए कि यहाँ का लोकल पॉलिटिक्स कैसा है? बारामती इज़ इक्वल टू, मैंने अभी बोला कि Baramati is equal to Rashtrawadi Congress, लेकिन जो छोटी मोटी पार्टीज़ है, जैसे कि छोटी तो नहीं कह सकते, Congress is like a national party है, शिवसेना का क्या इन्फ्लुएंस है, बीजेपी के नेता कितने साथ है अजित पवार के, या वो दूरी बना के रखे? हाँ हाँ,
एक कि देखिए क्या बात है, बारामती में बीजेपी प्रभाव रख रही थी, नहीं नहीं रख रही
रही थी, हाँ हाँ हाँ,
अब देखिए ना कितनी बड़ी गम मुझे मज़े की बात है कि जैसे ही ये चुनाव लोकसभा का आया और बीजेपी तो कुछ भी नहीं रही अभी, कुछ भी नहीं रही, यानी कि बीजेपी के जो नेता है वो अजित पवार के साथ आ गए ना, तो उनका प्रभाव है एक विरोधक, सक्षम विरोधक के नाते, तो उनका प्रभाव ही नहीं रहा।
मज़े की बात।
तो लोग बोल रहे थे देखो कैसे उन्होंने बीजेपी के भी लोग राष्ट्रवादी के एक गुट के साथ लिए, बीजेपी के कुछ लोग राष्ट्रवादी के दूसरे गुट में लिए, तो अब ऐसा है कि राष्ट्रवादी के ही दो गुट है ज़्यादा।
लेकिन बीजेपी की गुट जो है वो सब छोड़कर अजित पवार के साथ गए हैं, वो उनका काम करेंगे? क्योंकि जिस तरह से बीजेपी के नेता एक धर्म की राजनीति पर फोकस रहता है और अजित पवार की जो है वो आपने आपने खुद ही बोला कि सेक्युलर महाराष्ट्र है, फुले शाहू अंबेडकर का महाराष्ट्र की राजनीति को अजित पवार फॉलो करते हैं, उन्होंने बोला भी था कि हाँ।
बात क्या है, वो भी कुछ करे तो भी फिर आगे आ, सामने शरद पवार ही भी है ना, दोनों भी सेकुलरिज्म है, तो किसी एक को चुनना पड़ेगा ना। तो इसमें दो बात करेंगे, एक बहुत एग्रेसिव और एक बहुत नॉर्मल कूल, तो उसमें से किसको चुनते हैं वो लोकसभा में दिखाई दिया। लेकिन बीजेपी ने लोकसभा में, लोकसभा चुनाव में अजित पवार, मुझे सुनेत्रा पवार जी का, सुनेत्रा पवार का प्रचार किया, बीजेपी ने किया। विधानसभा चुनाव में वो क्या कर रहे हैं ये देख ये देखना पड़ेगा।
सर आप बताइए मुझे कि डेवलपमेंट की बात होती है तो बारामती का डेवलपमेंट बहुत अच्छा हुआ है, जो योजनाएं सुविधाएं हैं बारामती में बहुत अच्छी हुई है, लेकिन वोटर जो है इस बार वोटिंग करते समय क्या ध्यान में रख सकता है बारामती के लिए, आपका अनुभव क्या है?
बारामती में जो विकास हुआ है वो विकास खाली एक ही रास्ते का हुआ है, इसलिए पब्लिक जो है, पब्लिक को क्या चाहिए, हमारे एरिया का, हमारे वार्ड का विकास चाहिए, वो हुआ नहीं बारामती में। बारामती में खाली एक ही रास्ता, एक ही गांव, एक ही एरिया, ऐसा विकास होने से वजह से पब्लिक पूरा नाराज है।
तो वोटिंग करते समय वो किसके पास जाएगी, शरद पवार के पास जाएगी या अजीत पवार के पास चेहरा?
एक बार अजित पवार ने बोला था, एक बार बहुत दिन हो गए उसको, कि मुझे हराने वाला खाली पवार ही रहेगा। वो अब अब सामने आ गया, आ रहा है वो बात सामने, खुद अजीत दादा बोले थे।
ये क्या अजीत पवार ने, अजीत दादा ने थोड़ा सा इमोशनल कार्ड खेला था, जिस तरह से वो नॉमिनेशन भरा था उन्होंने, तो थोड़ा सा भावुक हुए थे। और दूसरे बात, क्या ऐसा लगता है आपको कि इस लड़ाई में अजीत पवार थोड़ा सा ऊपर है?
वो नहीं, भावुक होने से कुछ फायदा नहीं। जो भावुक होने का था तब लोकसभा में था, अभी कुछ फर्क पड़ने वाले नहीं। लोग अब होशियार हो, एक ट्रेंड हो गए अभी लोकसभा के बाद जब साधारण पब्लिक है, मतदार है, वो अभी निश्चय हो गया कि मैं अपना वोट किसको देने का, वो पूरा विचार के साथ देगा।
सर आपसे एक सवाल है मेरा कि जिस तरह से अभी डेवलपमेंट की बात होती है तो बारामती तो पूरी डेवलप नहीं है ऐसे बोल रहे हैं, लेकिन जो युवक है या आम वोटर्स है उनकी क्या अपेक्षाएं थी, किस तरह से पॉलिटिक्स जो है वो पिछले दो साल में चेंज हुआ है, जो युवा वर्ग है वो किसके साथ है, क्या ऑब्जर्वेशन है आपका? क्योंकि एक तरफ युवा उम्मीदवार है युगेंद्र पवार, दूसरी तरफ बहुत ही अनुभवी नेता है अजीत पवार, तो युवा किसके साथ जा सकता है?
कैसा युवा अभी बटा हुआ है बारामती का फिफ्टी फिफ्टी, लेकिन अगर हम अगर युवाओं की बात करेंगे ना, कोई भी सरकार हो, महाविकास आघाड़ी हो या महायुति हो, किसी को युवा का नहीं गिरा हुआ पड़ा नहीं, क्योंकि युवा बेरोजगार है, उनको नौकरी नहीं है, कोई भी सरकार हो। हाँ, क्योंकि इतना बेरोजगारी बढ़ी है कि इस पर कोई बात नहीं करता। दिल्ली से लोग आते, सिर्फ वो आएंगे पवार साहब पर बोलेंगे, इधर के राहुल गांधी पर बोलेंगे, सिर्फ इतना ही चालू है। अगर युवा की इनको पड़ी रहती कोई भी सरकार को, तो महाराष्ट्र में रोज़गार कुछ तो दिलाते थे वो युवा को। लेकिन बारामती का अगर युवा देखेंगे तो जो युवा है सेवेंटी परसेंट जो युवा है ये अजित दादा को फॉलो करता है।
यानी अजीत दादा की क्रेज़ है युवाओं में। सर आखिरी सवाल है आपसे, कास्ट के इक्वेशन क्या होंगे यहाँ पर, क्योंकि ये मराठा आरक्षण का जो बहुत ही बड़ा मुद्दा जो है वो महाराष्ट्र में अभी अभी भी चल रहा है, मैं ऐसे बोल रहा हूँ। क्या बारामती में जो है वो दो पवार है, लेकिन किस पवार के साथ मराठा रिजर्वेशन या मराठा लॉबी जा सकती है और दलित ओबीसी किसके साथ जाएंगे?
आ, क्या है सर, मराठवाड़ा में ये बहुत पोलराइज हुआ। मराठा रिजर्वेशन का मामला है तो है भी, लेकिन अगर बारामती को आप देखेंगे तो बारामती का चुनाव ही अलग होगा, तो इसमें सिर्फ मराठा रिजर्वेशन का मुद्दा नहीं आएगा। यहाँ पे राजनीति का जो दाया बाया खेल है ना, वो ज़्यादा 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 से ज़्यादा प्रभाव डालेगा। एक बात मैं आपको ही बता देता हूँ कि बारामती बारामती का चुनाव कैसा होगा। तो बारामती में अभी जो है ना, अभी भी युगेंद्र पवार और अजित पवार की लड़ाई मान नहीं रहे लोग। अभी भी शरद पवार और अजित पवार के, अजित पवार जीत जाते हैं तो जो लोकसभा चुनाव की जो परिणाम हुए उसके उलट उल्टा परिणाम विधानसभा में होगा। लेकिन अगर देख जाए तो जो ये अर्बन एरिया है वो और ग्रामीण एरिया है वो पूरे तरह से दो अलग-अलग हिस्से पड़ गए हैं। तो अर्बन एरिया में अजित पवार का प्रभाव बहुत ज़्यादा है और जो रूरल एरिया है, रूरल एरिया में अभी भी शरद पवार का प्रभाव ज़्यादा है। तो इसमें अजित पवार ने काम किए, लोग बोल रहे कि नहीं ये काम कर रहे थे तो काम कर रहे, उसको उनके पीछे जाते। एक बात है, उस उससे भी ज़्यादा एक पावरफुल जो फैक्टर है वो यह है, गांव-गांव के जो कार्यकर्ता है ना, बहुत बड़े बहुत साल से वो काम कर रहे हैं ना, तो उनकी एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़्यादा है। अजित पवार के खिलाफ ज़्यादा नहीं है, लेकिन कार्यकर्ता के खिलाफ ज़्यादा है। और यही कार्यकर्ता चुनाव में सामने आते हैं तो लोग इनको देख के चुनाव करते हैं, उनको देख के वोट करते हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो अजित पवार का प्रभाव रहेगा और कार्यकर्ता को देखकर चुनाव होगा तो अजित पवार की डिफिकल्टी बढ़ेगी।
सभी जो जानकार जर्नलिस्ट है उनसे आखिरी सवाल है मेरा कि अगर अजित पवार महायुति के साथ गए हैं, अभी मैं बहुत पूरे महाराष्ट्र घूम रहा हूँ, राजनीतिक विश्लेषकों का ऐसा कहना है कि यहाँ पर किसी एक पार्टी को बहुमत नहीं आ सकता। सभी से दो सवाल है कि अगर अजित पवार बहुमत नहीं आता तो फिर से राष्ट्रवादी कांग्रेस में आ सकते हैं क्या, और बारामती कौन जीत रहा है? सर आप क्या कहेंगे इसके ऊपर?
फिलहाल अतुल जी अभी तो मैं बता नहीं सकता, लेकिन क्या है कि अगर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री नवंबर को जब रिजल्ट लगेगा उसमें कौन कितनी बाजी मारेगा उस पर निर्भर है।
क्या अजित दादा वापस आएंगे?
अजित दादा अजित दादा मुझे नहीं मुझे नहीं लगता कि अजित दादा वापस आएंगे। वो रिजल्ट के बाद रिजल्ट के बाद जब किस किसकी कितनी संख्या भारी उस पर निर्भर करता है, अभी तो नहीं बता सकता।
आप क्या कहेंगे, अजित दादा वापस आएंगे या वहीं पे रहेंगे?
आपको एक पहली बात बताता हूँ मैं, लोकसभा चुनाव हुई थी उसमें एक मुद्दा बहुत कांग्रेस ने फोकस किया था, संविधान धोखे में है। अजित पवार अभी बीजेपी के साथ गए हैं, इसलिए जो दलित मुस्लिम का वोटिंग है उनको नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? तो
एक नैरेटिव सेट
नैरेटिव सेट किया था कांग्रेस ने। अभी आ, हम सब देख रहे हैं अजित पवार जो प्रचार कर रहे हैं उसमें उन्होंने संविधान पर ही फोकस किया है। इसी वजह से अभी विधानसभा चुनाव में देखना ज़रूरी है वो जो केडर बेस वोटिंग है, दलित मुस्लिम का जो वोट, वोट है वो किसके साथ जाएगा। अजित पवार अजित पवार जी ने प्रचार में परिवर्तन किया है या क्या नहीं, इस उसका इम्पैक्ट कितना होगा वो देखना भी ज़रूरी है। इसलिए अभी तो मैं नहीं बता सकता,
लेकिन क्या लगता है कौन जीतेगा बारामती?
अभी वो दो, दो दिन बाद मालूम पड़ेगा।
सर आप क्या कहेंगे, अजीत दादा वापस आएंगे और कौन जीत रहा है बारामती?
अगर आप दिल्ली से देख लेंगे तो पवार अनप्रेडिक्टेबल पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स करते हैं,
पूरे देश को अभी तक पवार जी का जो है वो पॉलिटिक्स समझ में नहीं आ रहा, वो कोई भी हो।
तो अनप्रेडिक्टेबल पॉलिटिक्स करते हैं ऐसा बोलते हैं। मुझे लगता है कि अजीत पवार अपनी पार्टी का अपनी पार्टी की कमान अच्छी तरह से संभालने की कोशिश करेंगे, अपनी पार्टी को बढ़ावा देंगे। और उन्होंने एक बात दो दिन से बहुत अच्छी तरह से कहा है कि महायुति का सरकार आएगा, महायुति की गवर्नमेंट आएगी और मुझे एक चीफ मिनिस्टर और दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर है, उनमें कौन सा भी पद मुझे मिलेगा, ये अजीत पवार अभी तक तो बता रहे लोग। अगर जैसी 2019 में स्थिति हो गई, सब उल्टी पलटी हो गई स्थिति, तो ऐसी स्थिति अगर आ सकती है तो भी अजीत पवार इस राष्ट्रवादी के साथ आएंगे, ये कहना मुश्किल है।
आप क्या कहेंगे सर, अजीत दादा वापस आएंगे अगर किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिलता तो, या वहीं पे रहेंगे?
अभी कैसा जो अजित पवार जो स्कीम निकाली है लाडली बहन योजना, उसका सीधा फायदा अजित पवार को होता दिखता है। लेकिन अगर ऐसा कुछ होता है, दुविधा होती है कि इलेक्शन के लगने के बाद में बाबा किसको कितना लोग कम गिर रहे आमदार, तो अजित पवार किंग मेकर रहेंगे इसके अंदर।
और वापस आएंगे क्या वो फिर से पवार साहब के पास?
किंग मेकर के इसमें रहने से कैसा है, अगर चीफ मिनिस्टर कोई उनको ऑफर करता है तो आ सकते हो।
मतलब राष्ट्रवादी में वापस आएंगे,
अजित पवार क्या कहते हैं कि बारामती का विकास करने के लिए मैं किधर भी जा सकता हूँ, विकास चाहिए मुझे, मुझे विकास करना है। हाँ, अभी क्योंकि उनकी विचारधारा पहले पवार साहब के साथ थे, अभी विकास के कौन सा मुद्दा लेके गए वो विकास, तो उनको विकास करना है कि विकास, उनको विकास करने के लिए सत्ता चाहिए।
मतलब वो सत्ता के साथ जा सकते हैं वो अजित। सर आप क्या कहेंगे, अजीत दादा बारामती जीतेंगे या हारेंगे, और वो वापस आ सकते हैं शरद पवार के साथ अगर किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिलता तो?
ऑफकोर्स अजीत पवार बारामती में जीत के आएंगे। उसकी बात यह है कि जो विकास बारामती में बड़ी संख्या से हुआ है उसकी वजह से अजीत पवार जीतने ही वाले।
सर आ, आप क्या कहेंगे कि अजीत पवार जो है, माइक, अजीत पवार जो है वो किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिलता तेईस तारीख को, तो अजीत पवार जैसे सर ने बोला कि किंग मेकर की भूमिका में रहेंगे, क्या अजीत पवार राष्ट्रवादी कांग्रेस में फिर से आ सकते हैं?
नहीं आ सकते, क्योंकि उनकी बीवी जो सुनेत्रा वहिनी उनको राज्यसभा में बीजेपी के पावर से लिए लिए है, तो उस उधर है, तो अजित पवार इधर नहीं आ सकते वापस।
लेकिन अजित पवार को हाँ,
जब जब आएंगे तो केंद्र में सत्ता बीजेपी की है, तो इनको ईडी फीडी सब लगेगा। उनका तो चालू है, उनको जेल जाने है या सत्ते में रहने है, वो तय करेंगे।
लेकिन अभी देखो अजित पवार जी को मुख्यमंत्री पद का ऑफर मिलता है शरद पवार जी से, अगर किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिलता, समझो अजित पवार के पास 40 विधायक चुन के आ गए और सत्ता क्रॉस करने के लिए 20 विधायक ज़्यादा चाहिए, तो क्या लगता है आपको अजीत दादा आएंगे वापस? अगर आएंगे भी तो शरद पवार जी उनको लेंगे?
नहीं लेंगे। अगर लेंगे तो शरद पवार का पीछे जो पब्लिक, जो आम जनता आ रही है, वो पूरा नाराज हो जाएगी।
इनकी बात जो लग रही है उस हिसाब से अजित पवार और शरद पवार जी जो राजकारण चल रहा है बारामती में, जितनी तरीके से महाराष्ट्र में जितेंद्र आव्हाड जैसे दादा पे टीका कर रहे हैं, वैसे पवार साहब दादा पे टीका करते दिख नहीं रहे। इस बात से ऐसा लग रहा है कि ज़्यादा अजित पवार के समर्थन में ही काम चल रहा है।
हम्म, हम्म। तो ये थे पवार पॉलिटिक्स जानने वाले जर्नलिस्ट जो कि बारामती से आते हैं। बारामती हमेशा महाराष्ट्र की सत्ता का केंद्र रह चुका है। मुंबई में पूरा पॉलिटिक्स चलता है, लेकिन उसकी की जो है, उसकी जड़ जो है, वो हमेशा बारामती रह चुकी है। अभी 20 तारीख को वोटिंग होने वाला है और 23 तारीख को जो है वो रिजल्ट आने वाले हैं। देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि अजीत पवार वापस आते हैं, बारामती जीतते हैं या महाराष्ट्र में किसकी सरकार बनती है।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।